तो फ्रेंड्स, काफ़ी दिन हो चुके थे floki के ऊपर कुछ अपडेट्स दिए हुए। आज का ये वीडियो floki के ऊपर होने वाला है। floki coin के बारे में बहुत सारी मार्केट में बड़ी बड़ी अग्रेसिव अपडेट्स आ रही है, जिसके बारे में आप लोगों को जानना ज़रूरी है, क्योंकि floki की और floki टीम के अंदर ही अंदर बड़ी ही तैयारी चल रही है। ग्लोबल वाइज मार्केट में floki को लेकर खासा उत्साह है और floki को एक बड़े रैली और आने वाले बुल रन के लिए सबसे बड़ा किंग मेकर बन के बताया जा रहा है। तो कितनी यहाँ पर चीज़ें हैं, कितनी पॉसिबिलिटी है floki के ऊपर, आइए समझ लेते हैं। सबसे पहले तो आप समझिए कि floki की हाल ही में प्राइस जो जंपिंग हुई है उसके बाद तीन जीरो के साथ 29 के लेवल पर floki पहुंच गया है। पिछले एक दिन में 24 घंटे में 7% और पिछले 7 दिन में 24% तक मार्केट इंक्रीज हुआ है floki का। एक महीने में है 79% तक पंप कर दिया है floki ने। और यहाँ कर floki का देखें तो ऑल टाइम हाई के करीब है। मार्केट ने 3 रजिस्टेंस पर ऑल टाइम हाई बनाया है और यहाँ पर उसी लेवल पर आ चुका है मार्केट। अब यहाँ से जरा सी भी अगर रैली होती है ऊपर तो मार्केट एक बड़े पंप की तरफ जाएगा, floki का एक बड़ी रैली आ सकती है, क्योंकि दो बार यहाँ पर देखा गया है कि इस लेवल पर जाने के बाद मार्केट टूटा है। इस बार भी उसी लेवल पर पहुंच गया है। अब यहाँ पर देखना दिलचस्प होगा कि अगर इसको तोड़ देता है तो मार्केट बहुत ऊपर तक जाएगा। लेकिन इन सबके ऊपर सबसे पहली न्यूज़ की तरफ बात करते हैं, वो है टाइम्स स्क्वायर यूएसए से निकल कर आई है, जिस पर आप देखो तो यहाँ पर देख सकते हैं टाइम्स स्क्वायर न्यू दिल्ली यूएसए में अपना जो मार्केटिंग है वो यहाँ पर शुरू कर दिया है और अग्रेसिव मार्केटिंग, क्योंकि आप देखेंगे आक्रामक मार्केटिंग अभियान के साथ न्यूयॉर्क की जो टाइम्स स्क्वायर जगह है उस पर वापस floki आ चुका है और पूरे 3 महीने तक ये यहाँ पर जो कैंपेन है चलना है। और floki को न्यूयॉर्क के ऐतिहासिक टाइम्स स्क्वायर प्लाजा में एक विशाल double sided HD LED screen पर प्रमुखता से प्रदर्शित किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना बड़ा मार्केटिंग, अग्रेसिव मार्केटिंग यहाँ पर floki कर रहा है। सिंपल सा मतलब है कि जो floki है वो कहीं ना कहीं ये जानता है कि अभी जो टाइम है कहीं ना कहीं बिग मार्केटिंग का है और अभी बुल रन के हम दोहराए पे खड़े हैं। हर कोई मीम टोकन या फिर क्रिप्टो करेंसी यही चाह रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा मार्केटिंग करके न्यू यूज़र और पुराने यूज़र को अपनी तरफ आकर्षित किया जाए। और ऐसे में floki भी यार इस इस काम में लग चुकी है। और यहाँ पर बताया गया है कि 1624 वर्ग फुट के स्थान पर पूरी तरीके से कवर किया गया है इस होल्डिंग्स को और एक अग्रेसिव तरीके से इसको कैंपेन किया गया है। आपको मैं बता दूं कि लगभग 3,30,000 लोग डेली टाइम्स स्क्वायर पर आते हैं और इस नज़ारे को देखते हैं, तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ी बात है। और 50 million people pass through Times Square annually यहाँ से निकलते हैं, तो आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी मार्केटिंग का हिस्सा floki यहाँ पर बनता जा रहा है। दूसरी बड़ी न्यूज़ की तरफ बताया जा रहा है कि यहाँ पर एक बड़ी बात है कि floki जैस्मी कॉइन और एक नया राबू कॉइन के साथ बड़ी गेनर्स की लिस्ट में शामिल हो चुका है। भविष्य में floki एक बड़े गेनर्स बनकर उभरेगा और इन दोनों Crypto करेंसी के साथ एक बड़ी रैली यहाँ पर दिखाएगा। हालांकि यहाँ पर जैस्मी कॉइन के बारे में भी बोला गया है और राबी कॉइन के बारे में भी बोला गया है, तो अगर आप इनमें इंटरेस्ट रखते हैं तो अपने हिसाब से थोड़ा सा रिसर्च कर लेना, क्योंकि जासमी कॉइन के ऊपर मुझे भी लग रहा है भरोसा कि बड़ा पंप मार सकता है इस बुल रन में। अगर आपके ऊपर, अगर आपको इसके ऊपर एक वीडियो चाहिए जासमी कॉइन के ऊपर, कमेंट्स कर देना। तीसरी बड़ी न्यूज की तरफ चलते हैं, floki की है और वो निकल कर आई है जहां पर floki व्हील्स ने लगभग 30 बिलियन टोकन्स होल्डिंग ली है इन मई मंथ में, जिससे 11% तक पंप हुआ है प्राइस floki का। और बताया गया है कि 40% बाइनेंस पर हुई है इनकी। तो इस हिसाब से आप देख सकते हैं floki पर 30 बिलियन टोकन का होल्डिंग व्हील्स की तरफ से लेना कहीं ना कहीं floki की सफलता की कहानी बताता है कि यार floki हो सकता है फ्यूचर में इस बुल रन में बड़े पंप मारेगा, क्योंकि इसमें कोई दो राय नहीं है कि बड़े पंप नहीं मारेगा, ऑब्वियसली बहुत आगे तक जाना है। तो ऐसे में होल्डिंग्स लेना इस बात का इशारा कर रहा है कि आप भी इस संकेतों को समझो कि व्हील्स किस तेज़ी से यहाँ पर एक्टिव हो रहा है और क्या 30 बिलियन टोकन्स अपने होल्डिंग रख लेना। इसके बाद अगली न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं और वो निकल कर आई है floki डेवलपर्स की तरफ से। floki डेवलपर्स ने बेसिकली यहाँ पर बोला है कि बीएनबी चेन नेटवर्क पर floki धारकों के लिए बेसिकली एक टेलीग्राम आधारित ट्रेडिंग बोट लॉन्च किया है floki डेवलपर्स ने। और यहाँ पर बताया गया है कि ये बोट जो चार्जेस कलेक्ट करेगा उसका 1% फीस एवरी ट्रांजेक्शन लेता है, उसका 50% ये कलेक्शन जो भी फीस होगी उसको floki बाय करने में लगाएगा। नहीं समझे, यानी कि इनको कहा कहना है इनका कि यार हम जो भी फीस हमारी उगेगी बोट चार्जेस से उसका 50% हम shiba inu खरीदने में लगाएंगे, जिससे shiba inu की जो प्राइस है वो बढ़ जाएगी। यानी कि उम्मीद है कि बोट से floki टोकन की जो डिमांड है वो क्रिएट होगी और 1% फीस के साथ जो बाइंग प्रेशर है उसमें योगदान मिलेगा, जिससे आधा कहीं ना कहीं खुले बाज़ार में floki खरीदने के लिए एक ओपन मार्केट इंटरेस्ट मिलेगा। बेसिकली अगर आप और डिटेल में समझें तो यहाँ पर बताया गया है, एक मिनट।
तो बताया गया है floki डेवलपर्स ने आज एक ट्रेडिंग बोट टूल पेश किया जो धारकों को बीएनबी चेन नेटवर्क पर किसी भी टोकन का व्यापार करने की अनुमति देता है और डेवलपर्स ने टेलीग्राम कॉइन बेस को ये बताया है। और ये एक बेसिकली टेलीग्राम बेस्ड बोट शुरू वाला परीक्षण है जिसमें जो भी फीस निकलेगी उसका भी floki खरीदने में यूज़ किया जाएगा। तो ये भी कहीं ना कहीं floki की एक नई स्ट्रेटजी हो सकती है जिससे फ्लाई floki को कहीं ना कहीं प्राइस में बूस्ट देखने को मिले। तो कुल मिला के ये इतने सारी न्यूज़ बताने का मेरा मकसद यही है कि floki बड़ी तैयारी यहाँ पर कर रहा है। एक और बड़ी न्यूज़ है जिसमें floki डॉग और पेपे को एक बड़ी रैली दिखाने के लिए यहाँ पर बताया गया है ethereum ईटीएफ अप्रूवल के बाद, और ये देखा देखने में भी आया है क्योंकि हाल ही में मीम टोकन में हमने देखा है कि मीम टोकन में ज़बरदस्त वृद्धि हुई है और वो ऐसे समय हुई है जब कहीं ना कहीं ethereum का ईटीएफ स्पॉट ईटीएफ का अप्रूवल मिला था। तो ये उसी टाइम का हिस्सा है जिसमें dogecoin, शिबा, पेप और लगभग सभी कॉइन यहाँ पर तेज़ी से बढ़े हैं और ये उसी आ, का हिस्सा है कि floki भी यहाँ पर तेज़ी से पंप हुआ है। तो ये इतनी सारी न्यूज जिसमें अग्रेसिव मार्केटिंग floki की, इसके अलावा प्रेडिक्ट जिसमें floki को अन्य कॉइन के साथ शामिल करना पंप के लिए बताता है कि floki की आने वाली जो तैयारी है वो बड़ी ही बहुत खतरनाक है जो floki को आसमान तक ले जा सकता है। और floki को एक्सपेक्ट हम कर सकते हैं एक लाख परसेंट के रिटर्न के लिए, क्योंकि ओवरऑल मात्र सात हज़ार आठ हज़ार परसेंट का अभी तक पंप दिया है floki ने। और प्राइस इसकी अगर हम देखें तो तीन जीरो किल करके बहुत आगे तक भी जा सकती है, कोई दोहराई इसमें नहीं है। क्योंकि ओवरऑल अगर हम देखें तो बेसिकली अगर नज़र डालें तो यहाँ पर जो मीम टोकन है उसमें खासा दबदबा शिबा इनु, पेपे, डॉग और floki और बोंक, ये पांच कॉइन का है जिसमें एक दूसरे से कंपटीशन चल रहा है। कभी लगता है पेपे आगे जा रहा है, फिर लगता है शिबा जा रहा है, फिर पता पड़ता है floki बोंक तो यार छुपे रुस्तम है, बहुत तेज़ी से आगे जाएंगे। तो ये हो सकता है स्थिति की एक दूसरे को बीट करने के लिए अग्रेसिव मार्केटिंग का हिस्सा हो। ऑब्वियसली इनके बीच में खासा कंपटीशन है। इस, इसके बीच कुछ नए मीम टोकन भी मार्केट में आ रहे हैं जो बहुत तेज़ी से पंप कर रहे हैं। अभी सुबह की न्यूज़ है, एक तो वो डेडी ट्रम्प करके कॉइन है मीम टोकन, वो तेज़ी से अचानक से बढ़ गया है। और एक और कोई सा कॉइन है वो भी एक न्यू टोकन है, वो भी अचानक से बढ़ गया है। तो ये भी नज़र रखना है कि यार इस बुल रन में कोई नया टोकन उभर कर नहीं आ जाए, क्योंकि पंद्रह हज़ार परसेंट का रिटर्न दे दिया है। हालांकि floki और ये टॉप के फाइव मीम टोकन तो अच्छा प्रॉफिट देंगे सही, floki भी बड़ी भूमिका निभाएगा इसमें। तैयारी करके रख लो यार, बहुत पैसा बनना है, करोड़पति बनने की राह भी हमारी यहाँ से शुरू हो सकती है। तो I hope ये वीडियो एंजॉय किया होगा। मिलते हैं नए वीडियो में, नमस्कार।